पाकिस्तान्स मोस्ट वाचिंग लीगल अवेरनेस यूट्यूब चैनल पाकिस्तान्स मोस्ट वाचिंग लीगल अवेरनेस के अंदर लीगल लेक्चर्स की सीरीज के अंदर हमारा आज का टॉपिक बहुत इंट्रेस्टिंग है बहुत इंफॉर्मेटिव भी है और इस टॉपिक की उपर ना सिर्फ हमें में बहुत जादे रिक्वेस्ट आ चुकी थी बलके यह सुसाइटी का एक बहुत ही बड़ा बैड फेक्टर भी है जूटी एफ आई आर करवाना फॉल्स एफ आई आर बे बनियाद एफ आई आर जूटे मुकदमे में किसी को फसाना किसी को शामिल करवाना यह हमारी सुसा लगता है वो अपने ताई चाहे कोई पॉलीस ओफीसर है कोई भी वो अपने ताई इस एफ आई आर का गलत इस्तमाल करने से भी दरेक नहीं करते चूटकि इस से पहले हमारे बहुत से ऐसे लेक्टर्स एफ आई आर कैसे करवाई जाए इसके उपर अपलोड हो चुके थे बहुत से टेक्नीक्स उनके अंदर हम explain कर चुके थे तो उसी की वज़ा से हमें ये भी आया है कि ये तो ठीक है कि F.I.R कैसे करवाई जाए अब जो जूटी F.I.R करवा दे उसका क्या हल होगा उसका क्या तरीके कार होगा इसी को आज हम explain करेंगे कि अगर को आपके उपर जूटा मुकदमा करवा दे किसी जूटे मुकदमे में आपको फंसा दे जहां पर आप involved नहीं हैं या कोई ऐसा fact जो आपने किया तो हो लेकिन दूसरी party उस fact को बनियाद बनाकर आपको इल्जाम दे आपको मुल्जम ठहराए आपके उपर F.I.R करवाए आपके उपर करेंगे लेक्शर स्टार्ट करने से पहले अगर आप मिने यूट्यूब चैनल law and communication skills के उपर नए हैं तो red button को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्स्क्राइब करना और साथ में ही बेल आइग उनको प्रेस करके all notification करना ना भूले ताकि ऐसे ही further तमाम informative lectures आपकी access में रहें और उनक हमारे इस lecture को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ जिस और दोस्त ने हमारे वकील भाई ने हमारे बड़े भाई ने मौतरब ने हमारे साथ तावून किया उनने हमें research material दिया इसके ओपर उनने हमारी बड़ी रहनुमाई की और बहुत सी चीजों के दर उनने हमें clarify किया तो पहुंचाने में हमारे साथ तावून किया हमें बहुत सारा research material भी दिया और चुके वह हमारे वह सीनियर दोस्त भी हैं भाई हैं कॉलीग हैं उनके बारे में मजीद information में नीचे description का नदे दूँगा उनके phone numbers identities वगरा आप मजीद रहनमाई के लिए उनसे रापता कर सकते हैं बड़े नफीस और बहुत ही मेरबान दोस्त भी हैं रहनमाई के लिए भी बहुत ज़्यादा capable हैं तो मजीद उनके बारे में जो information हैं वो में नीचे में description के नदे दूँगा उनके phone numbers उनकी identities वगरा उनकी designations वगरा आप उनसे contact कर सकते हैं anytime शुरू करते हैं हमारा lecture question of FIR FIR को क कैसे खत्म करवाएं अगर कोई जूटी FIR आपके उपर करवादे बेबुनियाद FIR करवादे मन घड़त स्टोरी बनाकर आपके उपर FIR करवादे जर्नली जहां पर हमारे माश्टे का ये एक हिसा है aspect है कि यहां पर FIR नहीं होती पॉलिस वाले FIR नहीं करते वहीं पर सेम टाइम में ये भी हमारे माश्टे का एक हिसा है कि यहां पर जूटी FIR भी बहुत ज्यादा होती हैं वडेरे जिमीदार जगीरदार अमीर ताकतवर बासर लोग कमजोरों को दबाने के लिए किसी से अपनी जाती रंजश गरज निकालने के लिए किसी को मतहद रखने के लिए ऐसी छोटे मकदमे बाजियों के अंदर लोगों को उलजा देते हैं फसा देते हैं जो उन्होंने नहीं किये होते जिनके अंदर वो इन्वाल्व नहीं होते या पोलीस वाले सम्टाइम रिश्वत लेने के लिए भी इस तरह के मुकदमात को दर्ज कर देते हैं लाइक अभी हमा असर लोग, ताकतवर लोग, अमीर तबका या और डिफरेंट वेस के अंदर लोगों के उपर जूटी एफ़ाईयार किसी को पुलिटिकल विक्टिमाईजेशन करने के लिए, किसी से अपने जाती रंजश निकालने के लिए, अपने असर रसो को इस्तमाल करते हुए, उनके चूटी एफ़ाईयार्स लाँच करवाई जाती है, और दूसी तरफ एक और एस्पेक्ट भी है कि जर्नली, अगर एक लड़का लड़की घर से जाकर शादी कर लेते हैं, तो लड़की के घरवाले भी उस लड़के के उपर अगवा की एफ़ाईयार दर्ज करवा देते है हमारी बेटी को बहला अपिस लाकर या हमारी बेटी को किसी भी सेंसरी शेक्स अगवा करके ले गिया, तो इन तमाम सूर्तों में एफ़ाईयार को अब वो तो एफ़ाईयार तो अपने एक्च्वल मतन में ही जूटी है, आपने वो जुरम किया ही नहीं, या जो फैक्ट ब या तो है लेकिन वो जुरम नहीं है चूँके विद कॉनसेंट हुआ लड़का और लड़की की, तो ऐसी सूरत में एफ़ाईयार को खतम कैसे करवाया जाए, क्यों से ऐसी टेक्नीक्स हैं, कौन से ऐसी लॉज हैं, जहां से हम एफ़ाईयार की बरवकत और स्पीडी आपके उपर ऐसी एफ़ाईयार करवाता है, ऐसी एफ़ाईयार होती है, चाहे वो आपने जुरम नहीं किया है, या वो फैक्ट तो आपने फुल्फिल किया है, बट वो जुरम की सेंस में नहीं, कि एक लड़का और लड़की घर से जाकर बाहर जाकर कोट मरिज करते हैं, लड़की के घरवाले लड़के के उपर अगवा की एफ़ाईयार करवा देते हैं, तो इन दोनों सूरतों में कैसे क्वाईश्मेंट की जाए, क्वाईश्मेंट दर असल एक लॉक अवर्ड है, लीगल टरम है, जिसका मतलब है एफ़ाईयार को खतम करवाना, दबाना, बे करवा देगा, तो इसकी जो बेसिक पार्ज हैं, इसकी जो बेसिक प्रोविजन्स हैं, जो बेसिक इकतियार है, वो तो हाई कोर्ट के पास है, CRPC 561, 561, सब सेक्शन A के तहत, आप हाई कोर्ट के अंदर, रिट फाइल करते हो, कॉन्स्टूशनल के तहत, परोसीड किया हाई कोर्ट की जो जूरिस्डिक्शन बनती है, वो 199 के तहद बनती है, कॉन्स्टूशनल लॉग के तहद, 199 के तहद हाई कोर्ट के अंदर, रिट फाइल की जाएगी, जिसके अंदर आप ये इस तदा करेंगे, कि मेरे ओपर जो F.I.R. लाँच की गई, या करवाई गई, जो जोटी है, बेबुनियाद है, मैं उस जुर्म के अंदर इंवाल्व नहीं है, जिसने जुर्म हुआ उस दिन तो मैं यहां पर था ही नहीं, उस दिन तो मैं इस जगह पर मजूद ही नहीं था, तो लहाज़ा इस F.I.R. को खतम किया जाए, मेरी जान शुडवाई जाए, तो 561 subsection A, CRPC क्या कहता है, उसको भी पढ़ लेते हैं, 561 subsection A, saving of inherited power of high court, nothing in this court shall be deemed to limit or effect the inherited power of high court to make such order as may be necessary to give effect to any order under this court or to prevent abuse of the process of any court or otherwise to the secure of end of justice, high court ऐसा कोई भी order दे सकती है, जो end of justice के लिए, कानून की फरवानी के लिए, जो इनसाफ की फरहामी के लिए, इनसाफ की फरवानी के लिए जरूरी हो, तो ऐसा कोई भी order, चुके question of F.I.R. के लिए आप जब फाइल करते हो, आपके उपर जूटी F.I.R. हुई है, तो ये भ और होती है, इसकी interpretation, भी order होती है, इसकी interpretation है, आप इसको बेल कर सकते हैं, और बहुत से चीजों के लिए उपर आप इसको फाइल कर सकते हैं, इसकी जो commentaries की interpretation है, बट में एक specific, आपके case law बताऊंगा, और इसकी specific question के उपर ही, जो interpretation है, जो इसकी commentary है, वो आपको पढ़ के बत प्रोसीकुशन वर्जियन डूरिंग ट्राइल एंड रिजल्ट वोड़ बी इकवडल ऑफ द अक्यूज इत वोड़ बी इट वूर फिटल एकसाइज पर उपर सिट विध द इफ इयार एफ इयार इफ इयार जिस्टर्ट अगें से अक्यूज वास्ट अगर कोई शक्स किसी क पीपीeliaüg के टहफे उस शक्त से खिलाफ कारवाई की जा सकती है जो किसी भी पब्लिक सर्वेंट को जूटी इंफारमेशन देता है बे बुनियाद इंफारमेशन देता है जो लौग के ओपर जिस जो हकीकी नहीं जो हकीकत के ओपर मबनि नहीं तो ऐसी information देने वाले एक शक्स को सजा और जुर्माना या दोनों सजाएं इकटी भी दी जा सकती है उस शक्स एक लाफ भी यह proceeding लांच की जा सकती है और अगर कोई शक्स को लड़का या लड़की घर से भाग कर या घर से जा कर शादी करते हैं कोट मैनेज करते हैं और लड़की के घर वाले लड़के के ओपर यह F.I.R. करवा देते हैं कि इस लड़के ने हमारी बेटी को अगवा कर लिया है तो ऐसी सुरत में मजिस्टेट साब के पास सेक्शन 200 CRPC के तहट एक कम्प्लेंट फाइल करें और अपने बियान रिकॉर्ड करवाएं 164 के तहट अपनी स्टेट्मेंट वो लड़की बियान दे अपनी स्टेट्मेंट रिकॉर्ड करवाए सेम मेजिस्टेट साब के पास के जी मैं अपनी मर्जी से आई हूँ अपनी मर्जी से मैंने शादी की है बट स्पीडी रेमेडी इस डैड के हाई कोड कादा रिट फाइल की जाए वहीं पर सेम यही बियान रिकॉर्ड करवाए जाए अपने और अगर कोई ऐसी F.I.R होती है चुकि ऐसी भी हमें कॉल्स आई थी एक शेक्स ने बोला था एक शेक्स कॉल आई थी कि हमारे उपर यही एक F.I.R हुई है उसका क्या हल है किस दो यह उसके लिए भी है और बाकी ऐसे तमाम लोगों के लिए भी कि अगर कोई लड़का लड़की घर से जाकर शादी करते हैं कोड मेरेज करते हैं लड़की घर वाले परचा करवा दें उसके उपर F.I.R करवा दें तो लड़का हाई कोड के अंदर रिट फाइल करके इस F.I.R की क्वैशिंग करवा सकता है बट एविडन्स चुके यहां पर हमसे पूछा गया था क्या लड़की का कोड में आना जरूरी है हाँ बिलकुल लड़की का कोड में आना बिलकुल जरूरी है चुके एक्चुल जो फैक्ट है वो तो लड़की के उपर बेस कर रहा है अब आपकी बहाफ के उपर तो नहीं कोड मानेगी तो लड़की का कोड में आना बिलकुल जरूरी है लड़की का कोट के अंदर बियान देना भी जरूरी है और उसके बाद ऑनरेवल कोट ये और जारी करेगी उस F.I.R. को खतम करने के लिए तो ये तो था हमारा लेक्चर क्वाइशिंग ओफ F.I.R. F.I.R. कैसे खतम करवाई जाए हाई कोट के अंदर 199 के तहद रिट करके 561 सबसेक्शन A के तहद आप हाई कोट की इनहेरिट पावर को इंटर्टेन करवा सकते हैं और F.I.R. जो आप खलव जूटी लाँच की के लिए उसको खतम करवा सकते हैं की रो करवा सकते हैं उमिट करवा सकते हैं उस F.I.R. को आप टर्मिनेट करवा सकते हैं I hope यह लेक्शन आप के लिए फाइदे मंद साबत हुआ होगा मजीद वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्स्क्राइब कर ले और अगर आप अभी तक भी हमारे साथ चुड़े हुए हैं तो आपके जौक और शौक की दाद देनी पड़ेगी और अगर लेक्शन पसंद आया तो शेयर करना न भूले अपने तमाम सोशल नेटवर्स के अंदर अपने हलका हिबाब के साथ मुझे अपनी दौाओं में जरूर याद रखे आप आप सबका हामियो नासीरो वसलाम